कि अब आइस जाते हैं तब हमारे सामने सबसे मुख्या दो सवाल खड़े हो जाते हैं नमबर एक सवाल यह है कि हम ऑफ ग्रीड सुलर सिश्टम लगवाएं या फिर ओफ ग्रीड सुलर सिश्टम लगवाएं इसके लगव दूसरा सवाल है लगाने तो इन दोनों हमें हमारे जवाल है इसका जवाब घृता जाले वहाइं दोस्के और चोटी ऑपके चलप कर जाती हैं और पर वास आती है फिर वापस कर जाती है तो इस समय आपको ऑफ्ग्रीड लगवा लेना चाहिए दोस्तों आपको एक और छोटी जानकरी मैं यह भी देदू कि अगर आपने आपके घर पे on-grid solar system को लगवा रखा है तो अगर आपके घर की बिजली चले जाती है चाहे वो 10 मिनट के लिए भी चले जाती है तो आपके घर पे कोई भी उपकरण नहीं चल पाएंगे कोई भी उपकरण का मतलब यह है कि अगर आपके बाहर की बिजली चली गई जो आपकी गवर्मेंट के रही है वो चली गई तो आपके उपकरण बिल्कुल बन जाएंगे ऐसा नहीं कि वो solar panel पे चलने लग जाएंगे ऐसा नहीं होता आपको पहले सवाल करता जवाब मिल गया कि आपको अंग्रीट लगवाना है या फिर और आज के हमको मोनो पेनल लगवाना चाहिए या फिर पूली solar panel लगवाना चाहिए यह thin flame solar panel इसने नहीं लगा जाता है क्योंकि इसकी एफेसेंसी काफी जादा कम है और जो solar panel को हम सजेश्ट करते हैं वो पूरा का पूरा खेल एफेसेंसी के ओपर होता है अब इस वीडियो के दर आप काफी अच्छे से इस चीज को समझ जाओगे तो दोस्ब सबसे पहले हम मुख्य चीज के ओपर आ जाते हैं क्याकि इन दोनों में महेंगा कौन सा है मतलब किसकी प्राइज जादा है और किसी कम होती है तो दोस्ब हमारा जो poly crystaline solar panel होता है यह हमारा सस्ता होता है जबकि monocrystaline होता है यह हमारा महेंगा होता है अब यह क इतना मेहंग वह кितना सएंगा, तो जो polycrystalline solar panel होगma, यह आपको कड़िब 150 लुपए 900 लुपए को सस्ता पर जाएगा, अगर आप घरवे 1 BMW solar panel लगवाएगे लुप oh पॉली लगवाएगे तो आपको 5-7.000 लुपए कम देने पड़ेंगे जबकि Mono Crystal Line एक किलो वाट का solar panel आपके poly के मुकाबले 5-7 जार रुपे महंगा होगा इसके लाव दोसी चीज है कि हम कैसे पहचानेंगे जैसे हमारे सामने दोलो solar panel पढ़ें तो हम इसको कैसे पहचानेंगे कि वो mono है या poly है तो दोसी इसको पहचाने के हमारे पास में दो तरीके हैं सबसे पहला होता है इसका color देखके color देखके कैसे पहचान होगे तो अगर आपको कहीं पे भी solar panel दिख रहा है वो dark black color का दिख रहा है मतलब बिल्कुल black color का दिख रहा है तो वो हमारा mono crystalline solar panel होता है जबकि अगर आप poly को देखोगे तो poly हमारा dark blue color का होगा इसके अलावा इन दोनों solar panel को पैचान निकले एक और नियम यह होता है कि जब भी आप इनके solar cell को देखोगे तो जो हमारा poly का तो solar cell होगा वो बिल्कुल इस तरी के से चोकोर होगा है और अगर आप mono panel को देखोगे तो उस panel के अंदर हमारे यहाँ पे side में cut लगे रहता है अब दोस्तों यह जो cut होते हैं यह cut जादा कर हमारे white color के होते हैं इसके अलावा किसी-किसी solar panel के अंदर आपको यह black color के अंदर भी देखने को मिल सकते हैं तो आप इस cut को देखके भी हमारे solar panel की पैचान कर सकते हो इसके अलावा दोस्तों हमारे तीसरा main difference जो आ जाता है इसी को देखके हम solar panel को खरीटते हैं तो दोस्तों तीसरा difference है हमारा efficiency के ओपर अब यह efficiency हमारे solar panel में को कितनी मिलती है और mono में कितनी मिलती है हम यह जान देते हैं दोस्तों जैसा कि मैंने आपको starting बता है कि solar panel तीन तरीके के होते हैं तो हमारे जो thin flame solar panel होता है इसकी efficiency 8-10% ही होती है मतलब कि solar plate पे जितनी रोशनी पड़े की उस रोशनी का मातर 8-10% ही हमको electricity की form में निकाल के देगा इसलिए इसका चलन आज के समय बिल्कुल तरीके से बंद हो चुका है अब हमारे पास दो बज़ जाते हैं एक poly और एक mono अब दोस्तों अगर इसकी efficiency कम है तो इसकी efficiency हमको नुकसान क्या हो रहा है क्योंकि हमारे पैसों की सेविंग हो रही है 5-7,000 रुपे हमारे स्टाइटिंग में बच रहे हैं लगाने से पहले पर हमको इससे फाइद है या नुकसान क्या है अगर हम शॉप पे लेने जाते हैं तो हमको यह है बता जाता है अगर आप ऐसी जग इलाके में रहते हैं जहां पर हमारे धूप कम आती है तो आपको वहाँ पर अच्छी सूरज की रोशन है तो इसके पीची कितना सच है तो दोस्तों हमारी यह कंपनी होगा कहना बिल्कु जीरो आपको बिल्कुल भी नहीं होता है आपको जो भी हमारा पॉली किचलाइन सोलर पैनल देगा उससे थोड़ा सा ज्यादा उससे कितना ज्यादा तो उससे आपको यहां पर दिख रहा है यह आपको 6-7 परचेंट ज्यादा बिजली हमको दे देगा कौन सा सोलर पैनल हम ईंको मोनो किश्ला इंट सोलर पैनल देगा इसलिए का जाता है अगर आप किसी ऐसे इलाके में रहते हो वेदर खराब रहता है जहां पर हमारे वाइड कूरी मिल पाती वहां पर को ओने सोलर पैनल आपको पोले के मुकाबले 6-7 परचंड ज्यादा सेविंग कर देंगा तो ऑ अगर आपको आपके solar panels ज्यादा efficiency मतलब ज्यादा output चीए आपको बिजली बिल में ज्यादा saving चीए तो आप monokishline लगवा लिजिए बढ़ना polyokishline पर जा सकते हो इसके अलों कहीं लोगों के मन में इसकी life को लेकर चिंता रहते हैं कि हमारा monokishline और polyokishline की life क्या होती है तो दोस्तों हमारे जो दोनों solar panel है इन दोनों की life जो होती हो बिल्कुल equal होती है ऐसा कोई difference नहीं है कि हमारे किसी life ज्यादा होगी और किसी life कम होगी बस हमारा जो फरक पढ़ जाता है वो पढ़ जाता है हमारा एक space के उपर अगर आप आपके घर पे 1 kilowatt से 2 kilowatt का solar panel लगवाएंगे तब तो आपको इतना difference नहीं पता चलेगा पर अगर आपका भी बड़ा plant को establish करवाना चाते है तो उससे मैं आपको साफ पता चलेगा अगर आप poly solar panel को लगवाते है तो आपको ज्यादा area मतलब ज्यादा जगे की ज़ुरत पढ़ती है जिपकि आप monokish line solar panel को लगवाते है तो आपको थोड़े कम area की ज़ुरत पढ़ लेगा और दोस्तों अगर मैं आपको थोड़ा roughly idea कि हमारे कितने एंपेर में फरक पड़ेगा तो अगर हमारा monosolar panel cloud area में 8 एंपेर तक दे रहा है तो हमारे जो पोली solar panel होगा वह cloudy area में आपको 7.60 एंपेर तक दे देगा तो हमारा इन दोने के अदर मात 6% का ही difference होता है